हेलो एवरीवन, तो स्टार्ट करते हैं सर्कल का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्वेश्चन का स्टेटमेंट है P Q is the chord of circle with centre O. P Q एक कॉर्ड एक सर्कल का जिसका centre O है। P T is a tangent to a circle, P T उसका tangent है। अगर angle Q P T is equal to sixty degree है, then find the angle subtended by P Q at any point on the circle in its major axis. ठीक है, तो देखो इसका डायग्राम गिवन नहीं होगा क्वेश्चन में, तो इसको सबसे पहले इसका डायग्राम बनाना है सही। ठीक है, तो सबसे पहले हमने एक सर्कल बनाया यहाँ पे, ये एक सर्कल है। ठीक है, अब इसने बोला है कि इसका centre O है, इसका centre O है और PQ एक कॉर्ड है, तो PQ एक कॉर्ड हम यहाँ बना लेते हैं। सपोज करो ये मेरे पास हो गया P, ये हो गया Q, एक कॉर्ड बन गया। ठीक है, PT एक tangent है, तो P यहीं पे है तो यहाँ से बनेगा tangent, तो ये मान लो इस तरीके से आपके पास ये tangent है। ठीक है, मान लो PT हमारे पास ये tangent है, T हो गया। ठीक है, और एंगल आपका P Q P T, Q P T दे रखा है सिक्सटी, देखो सिक्सटी दे रखा है ना, इधर सिक्सटी बनेगा, इधर तो बनेगा नहीं सिक्सटी, तो इसलिए मैंने इधर टी माना है, तो ये हो गया सिक्सटी डिग्री। ठीक है, इसने बोला find the angle subtended by P Q, P Q कितना एंगल बनाएगा at any point on the circle on in its major segment. तो देखो PQ के इस तरफ तो माइनर Segment है, इस तरफ मेजर Segment है, तो यहाँ पे कहीं भी ये कितना एंगल बनाएगा, तो मान लो मैंने यहाँ पे ये एंगल बना रहा है। ठीक है, तो ये मेरे पास हो गया पी आर और ये हो गया आर क्यू। तो आपसे ये ये एंगल पूछना चाहता है। ठीक है जी, तो इसको इससे ज्वाइन कर देते हैं, ये centre है O। ठीक है जी, तो देखो यहाँ पे सबसे पहले गिवन लिखते हैं। गिवन में हमें क्या है, P Q is a chord, सबसे पहले कॉर्ड दिया है, उसके बाद PT tangent दिया है and P T is a tangent, और उसके अलावा एंगल QPT दे रखा है सिक्सटी डिग्री। ठीक है, आपसे टू प्रूव करवाया है, आपसे ये एंगल पूछा है, मतलब P R Q, angle P R Q आपसे पूछा है। ठीक है, और टू सॉरी कंस्ट्रक्शन में इसको लिख देते हैं ज्वाइन किया है। ठीक है, तो construction join point O to P and Q, ये ज्वाइन किया है। ठीक है, अब हम लोग प्रूफ पे आ जाते हैं।
देखो सबसे पहले भाई ये एंगल 60 है, ठीक है, आपको पता है यह है रेडियस, ये है रेडियस, रेडियस tangent पे परपेंडिकुलर होता है, तो ये एंगल कितना होना चाहिए 90, तो उससे एंगल आ जाएगा 30। तो पहले से स्टार्ट करते हैं। देखो angle O P T is 90 degree, क्योंकि radius is perpendicular to tangent at point of contact, ठीक है जी। अब इसको लिख सकते हैं हम लोग ओ पी क्यू प्लस का क्यू पी टी, इसको लिख सकते हैं angle O P Q plus का angle Q P T is equal to 90। अब इसकी वैल्यू 60 है तो यहाँ पे आ गया 60, यहाँ पे angle O P Q is equal to 90, ठीक है। तो एंगल ओ पी क्यू आ गया 90 माइनस 60 इज 30, ये एंगल आ गया 30, ठीक है। तो इसको एंगल छोड़ो, ये आपके पास कितना आ गया 30 आ गया। अब देखो इस वाले ट्रायंगल में ओ पी क्यू में अगर ये 30 है तो ये भी 30 होगा, क्योंकि ये बराबर इसके हैं, ये बराबर इसके, तो इसलिए एंगल बराबर इसके होगा। तो लिखो in triangle O P Q में भाई ओ पी बराबर ओ, ओ पी बराबर ओ क्यू है, क्योंकि रेडियस ऑफ सेम सर्कल, ठीक है। उसके बाद एंगल ये बराबर होगा इसके, तो एंगल ओ पी क्यू बराबर एंगल ओ क्यू पी बराबर होगा 30 डिग्री, क्योंकि opposite angle of equal side are equal है ना, opposite angles of equal sides are equal, ठीक है जी। अब in triangle O P Q में, in triangle O P Q इन तीनों एंगल का सम 180 डिग्री होगा, वहाँ से आपका ये एंगल आ जाएगा, ठीक है। Angle O P Q plus का angle O Q P plus का angle P O Q is equal to 180 degree, angle sum property of triangle, ठीक है, एंगल सम प्रॉपर्टी हो गई। अब यहाँ से हो गया 30, ये भी हो गया 30, ये हो गया पी ओ क्यू, तो 30 30 60, तो angle P O Q is equal to हो गया 120 डिग्री, ठीक है। पी ओ क्यू आ गया 120। अब हमें एंगल ये फाइंड करना है, ठीक है। अब एक छोटी सी थ्योरम हमने पढ़ी है कि यहाँ वाला एंगल इस एंगल का हाफ होता है, मतलब ये चीज़ कि अगर इस तरीके का डायग्राम होता है, ये centre है, तो अगर ये थीटा है तो ये हमारा 2 थीटा होता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये एंगल इसका हाफ हो जाएगा भाई, angle P R Q is equal to half angle P O Q हो जाएगा। क्यों? क्योंकि angle made on circumference half the angle made on centre है ना, angle made on circumference is half the angle on centre, ठीक है। अब यहाँ पे इसकी वैल्यू कितनी थी, 120, तो आ गया वन अपॉइंट में टू, ये 120, 120 का हाफ हो गया 60, तो angle P R Q is equal to आ गया 60 डिग्री, ठीक है जी। और ये आपका आंसर आ गया।